नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Yogesh E-learning YouTube चैनल पर। बात करेंगे दो बहुत ही बड़ी खुशखबरी के बारे में जो कि संबंधित है देश की सबसे बड़ी शिक्षक भर्ती 2022 के नोटिफिकेशन से, जो कि आपको दो अलग-अलग जगहों से देखने को मिलेगी। एक तो एक लाख पैंसठ हजार पदों पर TGT, PGT और प्राइमरी शिक्षक की है और दूसरी है पचास हजार पदों पर यह भी TGT, PGT और प्राइमरी शिक्षक की है। तो वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले लाइक जरूर से कर दें और चैनल पर नए हैं तो शिक्षक भर्तियों की सही और सटीक इंफॉर्मेशन के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहली और बड़ी खुशखबरी संबंधित है एक लाख पैंसठ हजार पदों पर नई शिक्षक भर्ती 2022 के विज्ञापन से देखने को मिलेगा कि सातवें चरण में एक लाख पैंसठ हजार शिक्षकों की होगी बहाली। और ये कोई हवा हवाई नहीं है, क्योंकि इसके पहले भी बड़े तादाद में जो यहाँ से भर्तियां हैं वो करवाई जा चुकी हैं। देखने को मिलेगा कि राज्य में प्राइमरी से लेकर के प्लस टू यानी कि TGT PGT स्कूलों तक में सातवें चरण में तकरीबन एक लाख पैंसठ हजार शिक्षकों की बहाली होगी और सेंट्रलाइज ऑनलाइन आवेदन फॉर्म जो है ये भरवाए जाएंगे और पोर्टल पर बनेगी मेरिट लिस्ट। इसके अलावा ये भी देखने को मिलेगा कि जो है प्राथमिक शिक्षा निदेशक ने जिलों से मांगी जो है प्रारंभिक शिक्षकों की रिक्तियां, यानी कि अधियाचन वगैरह का कार्य भी यहां से पूर्ण रूप से समाप्त हो चुका है। तो अब आपको इतने बड़े पदों पर जो विज्ञापन ये बहुत ही जल्द देखने को मिलेगा। और अब देखिए, ये तो बात हो गई विज्ञापन को लेकर के, पदों को लेकर के, लेकिन सबसे बड़ा सवाल तो ये है कि क्या इसमें यूपी के छात्रों को मौका दिया जाएगा या फिर नहीं दिया जाएगा। अगर मौका उन्हें नहीं दिया जाता है तो चाहे भर्ती डेढ़ लाख है, पाँच लाख है या फिर दस लाख है, इसमें कोई बड़ी खुशखबरी की बात नहीं है। तो देखिए, इसके लिए मैं आप सभी को बता दूं कि इस बार ये कहना कि यूपी के छात्रों को मौका मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, ये बहुत ही ज़्यादा जो है मुश्किल है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि बिहार सरकार कई बड़े बदलाव भी शिक्षक भर्तियों में कर रही है और नई शिक्षा नीति भी लागू हो चुकी है। तो इस बार ये कह पाना कि जो है यूपी के छात्रों को मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये अभी जो है बिल्कुल भी यहाँ से वो नहीं है। और इसके अलावा मैं आप सभी को बता दूं कि बिहार सरकार ने जो है टेट को लेकर के भी एक बड़ा परिवर्तन हाल ही में किया था कि यहाँ से टेट को खत्म कर दिया है और सीटेट के आधार पर ही भर्तियां होंगी। तो इसलिए यहाँ से कई बड़े बदलाव इस बार किए गए हैं। तो जब तक विज्ञापन नहीं आ जाता तब तक यहाँ से चीज़ें स्पष्ट नहीं होंगी। इसके पहले भी आपको देखने को मिला होगा कि नब्बे हजार पदों पर बिहार सरकार की ओर से जो भर्तियां हैं ये छठवें चरण में करवाई गई थी। तो इसलिए यहाँ से जो है बड़ी तादाद में जो पद है ये पहले भी देखने को मिले हैं। तो अगर इस बार भर्तियां एक लाख पैंसठ हजार पद पर आती हैं तो इसमें कोई जो है चौंकने वाली बात नहीं है। वही दूसरी ओर अगर हम बात करें एक और बड़ी खुशखबरी को लेकर के जो कि संबंधित है पचास हजार जो है पचास हजार छह सौ शिक्षकों की होगी बहाली और अगले माह इसका निकलेगा विज्ञापन। ये भी बड़ी खुशखबरी है जो कि आपको यहाँ से जो है देखने को मिल जाएगा। अगर हम यहाँ से जो है सब्जेक्ट वाइज या फिर यहाँ से पद वाइज बात करें पदों की संख्या को लेकर के, तो बीस हजार आठ सौ पच्चीस पदों पर आचार्य प्राथमिक विद्यालय में और उनतीस हजार एक सौ पचहत्तर पदों पर सहायक आचार्य जो है मध्य विद्यालय। मध्य विद्यालय का संबंध यहाँ से TGT PGT से ही होता है।
अब यहाँ से देखने को मिलेगा कि छः माह से पद जो है ये सृजन किए जा रहे थे और अब इसमें जो संशय की स्थिति है ये खत्म हो चुकी है। सबसे अधिक शिक्षकों के पद यहीं पे खाली थे, ये जो है जानकारी दी जा रही है। अब यहाँ से आपको देखने को मिलेगा कि झारखंड में अगस्त तक सरकारी प्राथमिक व मध्य विद्यालयों में पचास हजार छह सौ शिक्षकों की बहाली के लिए विज्ञापन निकलेगा। और अब देखिए ये तो बात हो गई अदर राज्यों की, लेकिन इससे यूपी सरकार को भी बहुत कुछ सीखने की आवश्यकता है, क्योंकि सबसे बड़ा आबादी वाला जो राज्य है ये उत्तर प्रदेश ही है। और जब बात यहाँ पर नियुक्तियों को लेकर के, भर्तियों को लेकर के आती है तो मात्र चार हज़ार, तीन हज़ार, दो हज़ार पदों पर ही भर्तियाँ निकलती हैं, जो कि अपने आप में काफ़ी ज़्यादा शर्मिंदगी है, क्योंकि सबसे बड़ा आबादी वाला राज्य यही है। वहीं अगर इसके कंपेरिजन में बात करें बिहार की, झारखंड की या फिर राजस्थान की, तो एक बड़े पदों पर यहाँ से जो भर्तियाँ ये हर वर्ष करवाई जाती हैं। फिलहाल आज का वीडियो यहीं तक। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर से कर दें। बहुत बहुत धन्यवाद।